लेकिन आज किन्हीं कारणों से देर हो गई। वस्तुतः आज नरेंद्र मोदी जी के द्वारा जो विकास की राह पर देश दौड़ रहा और जिसा जिसका जीता जागता उदाहरण पिछले दिनों बहन सीतारमन जी का बजट आया, वो बजट अमृत काल का अमृत बजट है। हम सबको याद है कि कोरोना का जो प्रकोप था, जो प्रलय था, उसके बाद रूस यूक्रेन युद्ध जिससे पूरी दुनिया प्रभावित हुई। हम तो आज से 40 साल पहले की बात कर रहे हैं, जब बांग्लादेश का युद्ध हुआ या लाल बहादुर शास्त्री के समय जब अकाल पड़ा, उस समय की भी याद है हमको। और बांग्लादेश वॉर के समय बांग्लादेश टैक्स लगा कि देश पे भारी भरकम खर्च आ गया तो बांग्लादेश टैक्स लगे। लेकिन यह कोरोना जिसको पूरी दुनिया ने हिला के रख दिया और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में कोई कोरोना टैक्स नहीं, कोई टैक्स में बढ़ोतरी नहीं, कोई सामान बाजार से गायब नहीं, किसी सामान में माने आपाधापी कोई इतना बड़ा उछाल भी नहीं। और वैसे में जब पूरी दुनिया यूक्रेन यू रूस के युद्ध में उसकी अर्थव्यवस्था चरमरा गई पूरी दुनिया की, और उस समय भारत की अर्थव्यवस्था दुनिया की सबसे चौथी बड़ी अर्थव्यवस्था बन गई। और अब तो ग्रोथ रेट सात के करीब पहुंचने की उम्मीद लोग लगा के बैठे हैं। और यह जो बजट है, यह बजट सात कोण में का बजट है, जिसमें कोऑपरेटिव, महिला, युवा, उसके बाद किसान, सब पर केंद्रित बजट। ऐसे में विश्वकर्मा, विश्वकर्मा मतलब कोई नई चीज बनाना, कोई चीज निर्माण करना। वैसे में ऐसे विश्वकर्मा किसी जाति, किसी धर्म, किसी संप्रदाय के मानने हो, मानने वाले हो, ऐसे हुनर वाले जो कलाकार, जो हमारे यहां कारीगर हैं, उनके लिए पहली बार आजादी के भारत के बाद इन 75 सालों में विश्वकर्मा सम्मान योजना लग, इसके लिए जो वित्तीय सहायता बिना कोलेट्रल के, मतलब बिना किसी आपके बैंक के अंदर जो होता है कि गारंटी, उसके तहत उनको आगे बढ़ाना, ये एक बहुत बड़ा काम। महिलाओं के लिए हमको याद है कि रघुवर जी की सरकार जब भाजपा की सरकार थी तो यहाँ महिलाओं महिलाओं के लिए रजिस्ट्री फ्री थी कि 50 लाख तक की रजिस्ट्री कोई पैसा नहीं, भारत में पहली बार हुआ। और इस बार प्रधानमंत्री जी ने एक बहुत बड़ा, निर्मला सीतारमन जी ने एक बजट के अंदर महिलाओं के लिए, देश की बेटी बहन के लिए कि दो लाख रुपए, अभी तो हम लोग अगर एफडी करते थे तो एफडी चार साल पांच साल के एफडी पांच साल छह साल कीजिए तो चार साढ़े चार परसेंट मिलता था। अभी महिलाओं के लिए दो लाख दो साल में साढ़े सात परसेंट ब्याज, दो लाख कोई महिला रखेगी दो साल के लिए तो साढ़े सात परसेंट ब्याज। ये इतना बड़ा महिलाओं के लिए एक हम कह सकते हैं कि एक बहुत बड़ा उपहार। दूसरा, वरिष्ठ नागरिकों के लिए, वरिष्ठ नागरिकों के लिए था पहले बैंक में या पोस्ट ऑफिस में पंद्रह लाख रुपया रखिएगा, पंद्रह लाख रुपए रखने के बाद जैसे हम नहीं कराया तो लगभग उनतीस हजार समथिंग क्वार्टरली आता था, लेकिन आपको पंद्रह ही लाख रुपए करना होता था, उससे ज्यादा आप नहीं कर सकते हो किसी बैंक वरिष्ठ आप जो सीनियर सिटीजन है साठ साल के बाद। इस बार सीनियर सिटीजन्स के लिए एक बहुत बड़ा उपहार नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने दिया है कि आप तीस लाख कर सकते हैं। तीस लाख करेंगे तो इसका मतलब हो गया साठ हजार रुपए क्वार्टरली, यानी कि बीस हजार रुपया महीना। आप बीस हजार कोई रिटायर होता है तो पैसा मिलता है, पेंशन मिलता है, कोई अन्य माध्यम होते हैं तो रिटायरमेंट के बाद तो साठ, साठ, पंद्रह दूनी तीस, तीस लाख में आपको लगभग उनसठ, साठ, साठ हजार मिल जाएगा, तो बीस हजार महीना। एक बहुत बड़ा तोहफा हम कह सकते हैं सीनियर सिटीजन्स के लिए दिया है। स्क्रैप के बाद नए वाहन आएंगे। नए वाहन कौन आएंगे? हाइड्रोजन से चलने वाले, इलेक्ट्रिक से चलने वाले। अब जो करोड़ों अरबों डॉलर हम कच्चा तेल में बर्बाद करते, प्रदूषण बर्बाद होता, तो अब भारत की जो इकोनॉमी है वह फाइव बिलियन ट्रिलियन डॉलर की ओर बढ़ी है। फॉरेन रिजर्व हमारा ज्यादा बचेगा, कच्चे तेल में हम पैसा कम खर्च करेंगे। तब जब नए वाहन आएंगे तो ऑटोमोबाइल क्षेत्र गुलजार होगा। ऑटोमोबाइल क्षेत्र में भी एक बहुत बड़ी क्रांति इस देश में आने वाली है। इसीलिए कह रहे हैं यह बजट पूरी तरह आत्मनिर्भर वाला बजट है, यह पूरी तरह देश के गांव गरीब किसान वाला बजट है। अब रेलवे में आप देखिए, रेलवे में लगभग अट्ठावन सौ करोड़, अट्ठावन सौ करोड़ रुपया झारखंड को मिला और रांची को 600 करोड़ रुपया, रांची को, रांची को 600 करोड़ रुपया, जिसमें रांची रेलवे स्टेशन, नगड़ी, अब हमारा चांडिल, हमारा टाटी सिलवे, हमारा विकास, ये सब स्मार्ट स्टेशन होने वाले हैं। हमने डिमांड रखी थी कि जैसे हटिया, बालसिंह, पिस्का नगड़ी, चांडिल, सिल्ली, टाटी सिलवे स्टेशन अब स्मार्ट स्टेशन हो जाएंगे, विश्व स्तरीय हो जाएंगे। हटिया बंडामुड़ू लोधमा पिस्का रेल लाइन का आ, उसमें 370 करोड़ रुपया आ, रेलवे को मिला है। अब रांची रेल जोन, रांची जो है वो रेल के मामले मामले में भी बहुत तेजी से आगे बढ़ा है। कुल मिलाकर यह जो कहते हैं ना एक आदर्श बजट है।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।